उत्तर प्रदेश के अलीगड़ जनपद के टपल थानाक शेत्र के गाव नूरपुर में समुदाय विशेश के लोगों के बारात चढ़ने से रोकने पर नाराज करीब सौ हिंदू परिवार पलायन करने को मजबूर हैं। दरसल हिंदू परिवार की बारात में समुदाय विशेश के लोगों ने जम कर मारपीट की थी जिसका विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है। जिसके बाद सभी लोगों ने अपने मकान के दर्वाजों पर मकान विकाऊ है लिखकर मकान बेचने की एपल की है एक व्यक्ति की तहरीर पर पुलिस ने समुदाय विशेश के ग्याहर लोगों के खिलाप रिपोर्च दर्ज कर ली है। अलांकि दूसरे पक्ष से भी तहरीर दी गई है। दोनों की तहरीर की जांच की जा रही है। मामला 26 मई की दो पहर का है नूरपुर गाव के एक निवासी की दो बिटिया की बारात चढ़ने से रोका और बारात का विरोध करते हुए बारातियों और गाव के हिंदूओं पर लाठी डंडों से हमला कर दिया था, जिसमें लगभग आधा दर्जन लोग घायल हो गए। बताया जा रहा है कि बारात मुख्यमार्ग पर मस्जिद के पास से गुजर रही थी, उसी दोरान समुदाय विशेश के कुछ लोगों ने बारात चढ़त का विरोध किया था, मामला बढ़ता देख पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने वेधानिक कारवाई कर बते हुए मामला दर्ज कर लिया है